कभी isro की असफलताओं का उपहास बनाया गया तो कभी उनके वैज्ञानिकों की धार्मिक आस्थाओं का मजाक उड़ाया गया, लेकिन चंद्रयान 3 की सफलता के साथ ही isro ने अपने विरोधियों के मुंह पर ताला लगा दिया है। इस ऐतिहासिक उपलब्धि पर एक तरफ पूरा देश जश्न मना रहा था, वहीं बहुत सारे ऐसे लोग भी थे जिनकी जलन पर बरनौल लगाया जा रहा था। कौन थे ये लोग, इन्हीं के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, तो अंत तक हमारे साथ बने रहिए इस वीडियो में और जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लीज नोटिफिकेशन बटन दबाना मत भूलिएगा। नमस्ते, मैं हूं दीपा सिंह और आप देख रहे हैं hindupost. जैसे ही विक्रम लैंडर ने सेफली चांद की सतह पर लैंड किया, पूरे विश्व में एक खुशी की लहर दौड़ पड़ी। देश विदेश से भारत को और isro को बधाई देने वालों का तांता लग गया। यूरोप और ब्रिटेन की जो स्पेस एजेंसीज हैं उन्होंने भारत को बधाई दी। विश्व के दूसरे लीडर्स ने प्रधानमंत्री narendramodi को बधाई दी और कल तक जो New York time isro का उपहास बनाते हुए कार्टून छापता था, उसने भी isro की दिल खोल कर प्रशंसा की। जहां एक तरफ पूरी दुनिया से isro और भारत के लिए बधाई संदेश आ रहे थे, वहीं दूसरी तरफ दो किस्म के लोगों के सीने पर सांप लौट रहे थे। एक तो हमारे देश में बैठा विपक्ष और दूसरा हमारा पड़ोसी Pakistan. अब अगर Pakistan की बात करें तो उन बेचारों के पास तो धरती पर रहने की औकात नहीं बची है, तो चांद तक जाने के बारे में तो वो सपने में भी नहीं सोच सकते। तो अब उनके पास कोई विकल्प ही नहीं है। वो धरती पर बैठे अपने जख्मों को सहला रहे हैं और नए नए एक्सक्यूज निकाल कर अपने आप को समझा रहे हैं। हमारे देश में बैठे विपक्षी नेताओं की तो उनके एंड पे तो बेचारों की परेशानी ये है कि काफी सारों को तो ये समझ में ही नहीं आ रहा है कि हमने अचीव क्या किया है, और ये बात उनके बयानों से बहुत साफ साफ जाहिर हो रही है। जरा सुनिए।
हम कामयाब हुए और सेफ लैंडिंग हुई, तो जो यात्री गए हमारे, उनको सलाम करता हूं। और हमारा देश एक कदम और साइंस में, स्पेस रिसर्च के अंदर आगे बढ़ा, उसकी सभी देशवासियों को बहुत बधाई देता हूं।
हमारे साथ शक्ति यादव हैं, आर जे डी के मुख्य प्रवक्ता हैं। क्या कहेंगे, क्योंकि भाजपा तो कह रही है, स्वाभाविक सी बात है, प्रधानमंत्री narendramodi के नेतृत्व में तमाम चीजें चली है।
चंद्रयान का जो सफल लैंडिंग चंद्रमा पे हुआ, इसके लिए नासा के सभी वैज्ञानिकों को हम बधाई देते हैं। देश के वैज्ञानिक ने कई बार कई सफल कार्यक्रम किया है। आज चंद्रयान तीन का सफल जो हुआ है लैंडिंग, इसके लिए नासा के सभी वैज्ञानिकों से प्रधानमंत्री जी की क्या भूमिका है भाई?
अरे तो बीजेपी के सरकार में ना हुआ।
सरकार में हुआ है तो वैज्ञानिकों की भूमिका है जो पिछले कई वर्षों से।
कर रहे हैं। जो चंद्रयान थ्री की बात आप कर रहे हैं, इसके लिए हम उनको बधाई देते हैं। कल सकुशल वो धरती पर आने का जो टाइम है, आने के बाद उसका स्वागत पूरे देश को करना चाहिए।
আমার মনে আছে, চাঁদের মাটিতে যখন তারা পৌঁছেছিলেন, ইন্দিরা গান্ধী জিজ্ঞেস করেছিলেন রাকেশ রোশনকে যে उधर से कैसे लग रहा है, आसमान से कैसे लग रहा है, महाकाश से India को।
आपको याद है पिछले दिनों अनअकैडमी के करण सांगवान ने कहा था अनपढ़ नेताओं को वोट मत देना। नोट कर लीजिए इनके नाम, यही है वो अनपढ़ नेता जिनको कुछ भी पता नहीं है। अब अगर बात करें कांग्रेस की, तो कांग्रेस के पेट में दर्द इसलिए हो रहा है कि इतनी बड़ी ऐतिहासिक उपलब्धि का क्रेडिट जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जा रहा है। क्योंकि कांग्रेस का तो क्या है, उन्होंने जो है गांधी जी को राष्ट्रपिता बना दिया, नेहरू जी को चाचा बना दिया, यानी अब पूरा देश उनकी बपौती हो गया। अब देश में जब भी कुछ होता है वो अपना क्रेडिट वाला टोकरा लेके आ जाते हैं टैग लगाने के लिए, और हर चीज का क्रेडिट चाहिए होता है उनको। चंद्रयान थ्री के इस मिशन में जो भी लोग क्रेडिट डिजर्व करते हैं उनको बराबर क्रेडिट दिया गया है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि विक्रम लैंडर का नाम जो है वो हमारे देश के एक बहुत बड़े साइंटिस्ट विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है, जिनको कि भारतीय स्पेस प्रोग्राम का जनक माना जाता है। साथ ही रोवर का नाम जो है वो प्रज्ञान रखा गया है, जो कि एक संस्कृत का शब्द है। प्रज्ञान का अर्थ होता है बुद्धि और ज्ञान। isro के सभी वैज्ञानिकों को इसका क्रेडिट दिया गया है। आज देश की बागडोर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों में है और उन्हीं के नेतृत्व में देश ने ये इतिहास रचा है, तो उनको पूरा पूरा क्रेडिट जाना चाहिए। एक बात आपको माननी पड़ेगी कि विश्व के मानचित्र पर भारत को स्थापित करने की कला नरेंद्र मोदी से बेहतर और किसी को नहीं आती। आप खुद ही सोचिए कितनी प्लानिंग लगी होगी कि जिस वक्त ब्रिक्स समिट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विश्व के इतने देशों के बीच में भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे होंगे, उस वक्त भारत का जो isro है, जो स्पेस इंस्टीट्यूट है, वो इतना बड़ा इतिहास रच रहा होगा। जोहानिसबर्ग से narendramodi live प्रोग्राम पे जुड़ के भारतीयों और isro की टीम को बधाई दे रहे होंगे। आप सोचिए इम्पैक्ट कितना बड़ा है। विश्व में जो देश स्नेक चार्मर और काउ डंग वाली पहचान लिए हुए था, यानी सपेरों और गोबर वाला देश हमारे देश को माना जाता रहा था, उस देश का कितना बड़ा और कितना स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है कि पहला देश जो चंद्रमा के साउथ पोल पर अपना चंद्रयान लैंड करता है सफलतापूर्वक।
तो इससे बड़ा स्टेटमेंट कोई और हो ही नहीं सकता। और उसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है एक्स्ट्रा क्रेडिट डिजर्व करते हैं, क्योंकि ये कला सिर्फ उन्हीं को आती है। और यही कला जो है वो जो है विपक्ष स्पेशली कांग्रेस के दिल पे जो है ना छुरियां चलाती है और यही वो बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। अब कांग्रेस को कौन समझाए कि नेहरू जी तो वीनस में इतने व्यस्त रहते थे कि मार्स और मून के बारे में सोचने की तो उनको फुर्सत ही नहीं मिलती थी। तो खाली किसी इंस्टीट्यूट के बनाने भर से क्रेडिट नहीं मिल जाता, काम भी करना पड़ता है, देश को मार्गदर्शन भी देना पड़ता है, बजट भी एलोकेट करने पड़ते हैं। लेकिन जो जल रहे हैं उनको जलने दीजिए, कांग्रेसियों को अपने घाव पे बरनौल मलने दीजिए। आप और हम मिलकर तो उत्सव मनाएंगे, क्योंकि एक ऐतिहासिक पल है, एक बड़ी उपलब्धि है। तो पूरे देश को बधाई, आप सभी को बहुत बहुत बधाई। नमस्ते।